आज मैं आप लोगों के लिए multimedia player लाया हूँ, MP3 player लाया हूँ। तो आज मैं इसके पूरे फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ कि इसमें क्या-क्या फीचर्स दिया हुआ है, इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हो, कहाँ-कहाँ पे यूज़ कर सकते हो, आपको ये कितने बजट में आने वाला है, फुल डिटेल। तो वीडियो में अंत तक बने रहना और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। मैं ankur bharti, dynamic Depot में आपका स्वागत है। फर्स्ट मैं इसका अनबॉक्सिंग करता हूं और देखता हूं इसमें क्या-क्या फीचर्स दिया हुआ है। और आप देख ही रहे होगे इतना बड़ा सेटअप लगा के रखा हूं, तो पूरा डिटेल बताने वाला हूं इसको कैसे कनेक्शन करना है, इसको कैसे यूज करना है, इसमें क्या-क्या यूज कर सकते हो आप, किसके मदद से इसको यूज करने वाले हो। इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। ये multimedia player, एक रिमोट मिलता है, रिमोट के मदद से भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हो, ऑपरेट कर सकते हो। रिमोट के नीचे एक प्लास्टिक का रेफर दिया हुआ है, तो उसको आप निकालोगे तभी आपका रिमोट काम करेगा। मीन्स इसके सेल को ऑफ कर देता है ताकि इसमें जो सेल लगा हुआ है वो डिस्चार्ज ना हो। इसके सारे फीचर्स के बारे में बताता हूं और इसको ऑपरेट करके दिखाता हूं कि इसको कैसे कनेक्ट किया जाता है और इसको ऑपरेट किया जाता है। पीछे साइड देख सकते हो काफी सारा वायर निकला हुआ है, तो इसमें तीन सप्लाई है, रेड, ब्लैक और येलो, और ग्रीन जो है वो आपका speaker के लिए है और ग्रे कलर वाला भी speaker के लिए है। और जब भी आप multimedia player लो तो इसके लिए डीसी सप्लाई चाहिए, तो उसके लिए मैं एक बैटरी रख लिया हूं जो कि 7.2 एम्पियर का बैटरी है। तो मैं फर्स्ट रेड ब्लैक वायर को कनेक्ट कर लेता हूं। रेड को रेड में, जैसे कि आप इंडिकेशन भी देख सकते हो यहाँ पे रेड और ब्लैक दिया हुआ है, तो आप रेड को रेड में लगा देना और ब्लैक को ब्लैक में लगा देना। कनेक्शन हो गया है। और जब भी आप डीसी में कनेक्शन करते हो तो पोलैरिटी का ध्यान बिल्कुल रखना है, मींस पॉजिटिव पॉजिटिव में और नेगेटिव नेगेटिव में ही कनेक्ट करना है। एसी में होता है कि अगर आप पॉजिटिव को नेगेटिव में जोड़ दिए तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप डीसी का कनेक्शन करते हो तो पोलैरिटी का ध्यान हमेशा रखना चाहिए। अब स्विच देता हूं, देखो आप यहाँ पे एलईडी लाइट ग्लो करने लगा, डिस्प्ले भी होने लगा, मींस ये ऑन हो चुका है, इसमें सप्लाई आ चुका है। तो अब यहाँ पे हमको सप्लाई देना है speaker से। तो speaker से सप्लाई देने के लिए दो वायर है, तो दोनों में से आप किसी में भी कनेक्ट कर सकते हो। इसमें पोलैरिटी मैटर नहीं करता है, तो आप दोनों को कनेक्ट कर लेना। तो अब मैं चालू करता हूँ, तो आप देख सकते हो जैसे ही मैं कनेक्ट किया इसमें speaker में साउंड आने लगा और एफएम मोड भी आ गया। मीन्स बता रहा है कि एफएम मोड में है। आप जैसे ही मोड चेंज करोगे तो ये बताएगा कि आपका कौन सा मोड में गया है। तो यहाँ पे रिमोट है, तो आप रिमोट की मदद से भी इसको ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है, आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। और यहाँ पे वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन का दिया हुआ है, मीन्स इसके नॉब को घुमाओगे तो इसका वॉल्यूम अप या डाउन होगा। Multimedia USB player and music system दिया हुआ है, मीन्स आप इस पे बहुत कुछ ऑपरेट कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो यूएसबी दिया हुआ है, मीन्स आप यहाँ पे पेन ड्राइव लगा सकते हो और पेन ड्राइव से आप इसको प्ले कर सकते हो या फिर आप एसडी कार्ड लगा के भी यूज कर सकते हो। ऑक्स केबल की मदद से भी आप यूज कर सकते हो। और यहाँ पे आप डिस्प्ले देख सकते हो। डिस्प्ले में आप लोगों को दिखाएगा कौन से मोड पे है, इसका वॉल्यूम क्या है। वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप होता है, स्कैन होता है, मीन्स अगर आप दूसरे मोड में जाना चाहते हो तो यहाँ से स्कैन करके दूसरे मोड में जा सकते हो। यहाँ पे मोड में जाके चूज कर सकते हो। बेस दिया हुआ है, ट्रेबल दिया हुआ है, साउंड को पतला या मोटा करने के लिए। इतने छोटे से multimedia player में काफी सिस्टम दिया हुआ है। इस multimedia player का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हो, जैसे पुराने वाले जो कार आते थे उसमें ऐसे टाइप का ही multimedia player रहता था, तो आप इसको कार में लगा सकते हो, अपने बाइक में लगा सकते हो। बाइक में क्यों लगा सकते हो, जैसे कि अभी चलता फिरता दुकान अभी देखने को आपको मिल जाएगा। अगर फल कोई बेचता है तो ये multimedia player और एक speaker लगा लेते हैं और अपने फोन से कनेक्ट करके सॉन्ग को बजाते हैं, या तो फिर जो चीज सामान बेच रहे हैं उसका ऐड करते हैं। और अगर आप घर में यूज करना चाहते हो तो आप इसको घर में भी लगा के यूज कर सकते हो। अगर आपके पास पुराना होम थिएटर है तो आप उसको भी लगा के यूज कर सकते हो। और ये होम थिएटर मैं अपने घर में बहुत ज्यादा ये speaker ढूंढा, तब ये speaker जाके मिला जो कि सोनी का है। और आप लोग देखना अभी काफी अच्छा साउंड क्वालिटी है। मींस इसके लिए तो एक लाइक बनता है। मैं इतना मेहनत करता हूं आप लोगों के लिए, तो आप लाइक करो, मैं और अच्छा अच्छा कंटेंट दे पाऊं आप लोगों को, तो इसके लिए लाइक जरूर करना। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ऐसे ही अपडेट मिलता रहे मेरे वीडियो का। तो चलो मैं अब इसको ऑपरेट करके दिखाता हूँ। ऑक्स केबल 3.5 mm का जैक दिया हुआ है, तो आप इसको इसमें इंसर्ट करना ऑक्स में,
AUX mode.
Phone से कनेक्ट करके इसको ऑपरेट कर सकते हो। साउंड क्वालिटी आपका डिपेंड करता है आपके speaker पे। इसका वॉल्यूम आप अपने फोन से भी बढ़ा सकते हो या यहाँ से भी बढ़ा सकते हो, या फिर अगर आपको रिमोट से बढ़ाना है तो आप इसके साउंड को रिमोट से भी बढ़ा सकते हो। तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हो। जब आप यूएसबी को कनेक्ट करोगे तो आपको मोड चेंज करना पड़ेगा, और इसमें एक भी सॉन्ग नहीं है इसीलिए ये प्ले नहीं हो रहा है। अगर इसमें सॉन्ग रहता है तो वो डायरेक्ट प्ले हो जाता है। एसडी कार्ड को लगाता हूँ। अगर आप एसडी कार्ड में एक रिकॉर्डिंग लगा दिए हो, आप रिपीट मोड में डालना चाहते हो तो आप रिपीट मोड में डाल के रिमोट में आपको रिपीट मोड देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो काफी इसमें फीचर्स दिया हुआ है। Power on, power off, mode change, mute. अगर नेक्स्ट सॉन्ग करना चाहते हो फॉरवर्ड बैकवर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन का ऑप्शन दिया हुआ है। और अगर आप स्पेसिफिक गाना बजाना चाहते हो, जैसे कि एक या दो या तीन सीरियल वाइज सॉन्ग रहता है, तो आप उसको प्ले करना चाहते हो तो यहाँ पे नंबरिंग के सिस्टम से आप उसको चेंज कर सकते हो। इक्वलाइजर, EQ, साउंड को इनहेंस कर सकते हो और वॉल्यूम डाउन वॉल्यूम अप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे रिपीट मोड देखने को मिल जाएगा, RPT रिपीट मोड। इतना सारा फीचर्स दिया हुआ है, तो आप रिमोट से भी इसको कंट्रोल कर सकते हो। तो आप जहां पे इसका यूज करना चाहते हो आप वहां पे यूज कर सकते हो। काफी अच्छा और बेस्ट क्वालिटी है। तो चैनल में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you for watching my videos.